Hello dear students, welcome in Microtech channel. तो आज के वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं about the pin diagram of 8086 microprocessor. तो 8086 माइक्रोप्रोसेसर का जो पिन डायग्राम होता है उसमें 40 पिन्स होती हैं। जैसे 8085 माइक्रोप्रोसेसर भी एक 40 पिन की आईसी थी, ऐसे ही 8086 माइक्रोप्रोसेसर में भी 40 पिन की आईसी होती है। मीन्स पूरा माइक्रोप्रोसेसर एक आईसी पर बना होता है 8086। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात आती है कि 8085 भी फोर, 40 पिन की आईसी, 8086 भी 40 पिन की आईसी है। तो यहाँ पर सबसे बड़ी विडम्बना ये है कि 8086 माइक्रो प्रोसेसर में जो है आपका सर्किट बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, बहुत बड़ा सर्किट होता है। तो यहाँ पर दो जो है पीसीबी जो होती हैं, दो पीसीबी इस तरह से लगाई जाती हैं, क्लियर है, और 5 वोल्ट की पावर सप्लाई से ही चलती हैं। जैसे यहाँ पर ये देखेंगे, हमने pin diagram of 8086 यहाँ पर बनाया हुआ है, इसमें 40 पिन्स हैं। तो यहाँ पर सीक्वेंस से नहीं लिखा गया कौन सी फोर्टी, 40 पिन्स कौन सी किस क्रम में है। वैसे तो यहाँ कट लगा है, 1 से लेके 20 तक यहाँ होती हैं, 1 से लेके 20 तक यहाँ, 21 से लेके 40 तक यहाँ फिनिश होती हैं। तो ये क्रम से नहीं बना हुआ है जो कि इसमें प्रचलित, जबकि 8085 में क्रम से पढ़ाए थे हम। तो यहाँ पर 40 पिन से इसको काउंट करेंगे आप तो 40 पिन निकलेंगी इसमें, क्लियर है, क्योंकि बहुत सारी पिन एक साथ खत्म हुई हैं। यहाँ पर 16 पिन्स हैं, यहाँ पर 16 पिन्स हैं, यहाँ पर जो है 4 पिन्स हैं। इस तरह से कई पिन्स डबल हैं, 16 और प्लस 4 20 यही होंगी और बाकी 20 पिन्स होंगी, क्लियर है। सबसे बड़ी बात आती है यहाँ पर, सबसे पहले आईसी को ऑन कैसे करेंगे, सप्लाई कैसे देंगे। तो इस आईसी में यहाँ पर देखिए प्लस बीसीसी डला हुआ है, प्लस बीसीसी 40 नंबर की पिंस पर आती है, फोर बी फोर्टी पिंस की आईसी पर प्लस बीसीसी, मतलब माइक्रो प्रोसेसर को सप्लाई, पॉजिटिव सप्लाई कितनी देंगे, यहाँ पर प्लस कितनी, प्लस 5 वोल्ट दी जाती है, कौन सी, लेकिन डीसी सप्लाई। आईसी है, आईसी है तो डीसी पर ही ऑपरेट होगी। तो प्लस बीसीसी जहां लिखा है उसका मतलब प्लस 5 वोल्ट डीसी, एसी नहीं दी जा सकती, एसी पर ऑपरेट नहीं होती है सेमीकंडक्टर, तो डीसी दी जाएगी। यहाँ पर सबसे विचित्र बात है कि यहाँ पर ग्राउंड कितने लगाए गए हैं, ग्राउंड यहाँ पर दो लगाए गए हैं। दो ग्राउंड क्यों लगाए गए हैं? दो ग्राउंड इसलिए लगाए गए हैं यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर पीसीबी में क्या है आपका कि दो पीसीबी लगाई गई हैं, एक पीसीबी ये मान लेते हैं और एक पीसीबी है, तो 50% सर्किट इस पर है और 50% सर्किट इस पर है। तो सप्लाई तो दोनों को एक ही चली जाती है और आईसी में दोनों इस तरह से टच नहीं होती हैं, कुछ कंपोनेंट्स इसमें लगे होते हैं, कुछ कंपोनेंट्स इसमें। पीसीबी दो होती हैं जो इसकी 40 पिन्स की आईसी है, तो 50% सर्किट इस पर, 50% इस पर। आप पीसी किसी भी सर्किट में ये बहुत ही कंपलसरी है कि उसको ग्राउंड करना पड़ेगा, इसलिए यहाँ पर जो है दो पीसीबी हैं तो सप्लाई तो एक दे दी दोनों को, लेकिन ग्राउंड हमें दो करने पड़ते हैं, इसीलिए क्योंकि पीसीबी दो इसमें कनेक्ट होती है ऊपर नीचे, थिकनेस थोड़ी सी ज़्यादा होती है इसकी 8085 की कंपेरेटिवली आईसी में देखें, क्योंकि इसमें सर्किट बड़ा दो पीसीबी होती हैं, इसीलिए दोनों पीसीबी को ग्राउंड करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए ग्राउंड यहाँ पर दो लगाए गए हैं। क्लियर है? तो ऑन हो जाएगा, ग्राउंड भी हो गया, प्लस बी सी सप्लाई को पाँच फाइव वोल्ट डी सी। इसके बाद एक clock frequency, clock frequency microprocessor कितनी फ्रिक्वेंसी पर ऑपरेट होता है, जैसे 8085 में भी क्लॉक फ्रिक्वेंसी थी, हर एक माइक्रो प्रोसेसर की क्लॉक फ्रिक्वेंसी होती है, जिसकी क्लॉक फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होगी उस माइक्रो प्रोसेसर की जो है ऑपरेशन करने की क्षमता बहुत तेज़ी से होगी, बहुत फास्ट होगा। तो यहाँ पर 8086 microprocessor जो होता है ये तीन वर्जन में आता है, 5 मेगाहर्ट्ज पर काम करता है, 5 मेगाहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी पर काम करता है, या 8 मेगाहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी पर काम करता है, और ये 10 मेगाहर्ट्ज तक की फ्रिक्वेंसी में काम करता है। 5 मेगाहर्ट्ज, 8 मेगाहर्ट्ज या 10 मेगाहर्ट्ज। मीन्स 8085 कितने पर करता था, वो 3 मेगाहर्ट्ज या 5 मेगाहर्ट्ज, मैक्सिमम 6 मेगाहर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी पर काम करता था। यदि उसका 5 माने और इसका 10 माने तो लगभग लगभग दो गुनी स्पीड हो गई। जितना काम माइक्रो प्रोसेसर 2 सेकंड में करता था उतना ये 1 सेकंड में काम कंप्लीट हो, मतलब माइक्रो प्रोसेसर 8086 की बहुत ज़्यादा स्पीड हो गई है। क्लियर है, क्योंकि इसकी फ्रिक्वेंसी बहुत ज़्यादा है। और ये किससे पॉसिबल हो पाया, क्योंकि इसमें इंस्ट्रक्शन क्यू लगाई गई थी। इंस्ट्रक्शन क्यू की वजह से ब्लॉक डायग्राम के दो सेक्शन बनाए थे, बी आई और ई यू अलग अलग, तो दोनों साइमल्टेनियसली काम करते थे, इसलिए फैचिंग टाइम उसमें बच जाता था। इसके बाद आते हैं हम रिसेट पिन पर। रिसेट पिन क्या होती है, यदि रिसेट पिन पर यदि वन भेज दें हम रिसेट पिन पर, तो पूरा माइक्रो प्रोसेसर जो भी ऑपरेशन कर रहा था सब कुछ रिसेटेड हो जाएगा, मतलब माइक्रो प्रोसेसर नया काम करने के लिए रेडी हो जाएगा। तो इसमें रिसेट पिन, अगर इस पर रिसेट पिन पर यदि वन भेज दिया आपने तो क्या हो जाएगा, रिसेट पिन पर यदि वन भेज दिया तो इसमें यदि reset equal to reset equal to one कर दें तो माइक्रो प्रोसेसर जो भी काम कर रहा था सबको रिसेटेड हो जाएगा, नया काम करने के लिए रेडी हो जाएगा। नया काम करने का रेडी का मतलब क्या होता है कि माइक्रो प्रोसेसर में एक्स्ट्रा सेगमेंट रजिस्टर होता है। कौन कौन से एक्स्ट्रा सेगमेंट रजिस्टर होता है, स्टैक सेगमेंट, डेटा सेगमेंट, इसके बाद आईपी इंस्ट्रक्शन पॉइंटर, इसके बाद कौन सा इंस्ट्रक्शन पॉइंटर के बाद वह जो है I Q, I Q instruction queue, और क्या है इसके बाद इंस्ट्रक्शन क्यू के बाद जो है P S W, P S W, ये सब जो है रिसेटेड हो जाते हैं। पी एस डब्ल्यू अलग से नहीं लगा दिखता है, पी एस डब्ल्यू माना जाता है। पी एस डब्ल्यू का मतलब होता है एक्यूमुलेटर और फ्लैग दोनों को मिला दिया जाए तो उसको बोलते हैं पी एस डब्ल्यू।
16 बिट का एक्यूमुलेटर है, 16 बिट का flag register. Program status word, तो ये भी आपका रिसेटेड हो जाता है, एक्यूमुलेटर में डेटा बिल्कुल क्लियर हो जाएगा और फ्लैग रजिस्टर भी रिसेटेड हो जाता है रिसेट पिन आते ही। ये एक्स्ट्रा सेगमेंट रजिस्टर पर भी क्या हो जाएगा, रिसेटेड, नया काम करने के लिए रेडी, एस एस रिसेटेड रेडी, नया काम कर, मतलब जितने भी यहाँ पर लिखे हैं इंस्ट्रक्शन पॉइंटर, इंस्ट्रक्शन क्यू, क्योंकि इंस्ट्रक्शन क्यू में छह मेमोरी लोकेशन का डेटा पहले से भर रखा होगा, यदि रिसेटेड कर दिया तो सबको क्लियर कर देता है। क्लियर करने का मतलब होता है सब इनिशियल स्टेट में चले जाते हैं, नया काम करने के लिए रेडी हो जाते हैं। रिसेट पिन का ये काम है। यदि रिसेट पिन यदि वन भेज देते हैं माइक्रो प्रोसेसर पर तो। नेक्स्ट पिन आइए यहाँ पर रेडी। रेडी पिन का मतलब क्या है कि रेडी कौन रेडी हो गया है। रेडी पिन इस पर ये अंदर को आती है, अंदर को आती है। देखिए जैसे ये अंदर को आ रही थी, प्लस में सप्लाई जानी है आईसी में, ग्राउंड का मतलब बाहर को ग्राउंडेड कर देते हैं, क्लॉक अंदर आनी है, रेडी भी रिसेट भी अंदर आना है, सिग्नल रेडी भी अंदर आना है। इसके बाद रेडी पिन का मतलब क्या होता है, मीन्स रेडी सिग्नल कौन भेजता है माइक्रोप्रोसेसर को, एक्सटर्नली इनिशिएटेड डिवाइस, कोई बाहरी डिवाइस भेजती है। कौन सी डिवाइस, स्लो पेरिफेरल डिवाइस। कौन सी डिवाइस भेजती है, स्लो पेरिफेरल, पेरिफेरल डिवाइस। कौन सा सिग्नल भेजती है, रेडी सिग्नल। इट मीन्स क्या होता है, मीन्स स्लो पेरिफेरल डिवाइस क्या हो गई, रेडी हो गई है। जैसे आपने कंप्यूटर से कह दिया प्रिंट आउट जो है पचास पेज प्रिंट आउट निकालना है, तो वो जो है पचास पेज हो सकता है एक बार एक्सेप्ट ना करे, तो हो सकता है ट्वेंटी, ट्वेंटी जो है पेजेस को एक्सेप्ट करे, ट्वेंटी पेजेस को उसने ले लिया। जब ट्वेंटी पेजेस का प्रिंट आउट निकाल देगा तब तक माइक्रोसॉफ्ट वेट नहीं करेगा, माइक्रोसॉफ्ट दूसरा काम करने लगेगा। और जब वो प्रिंट आउट निकालता रहेगा तब क्या होगा, माइक्रोप्रोसेसर में जब जो स्लो पेरिफेरल डिवाइस, क्योंकि प्रिंटर की स्पीड बहुत कम है, माइक्रोप्रोसेसर की स्पीड बहुत फास्ट होती है, जो भी पेरिफेरल डिवाइस होती है, इनपुट आउटपुट डिवाइस, क्लियर है। जैसे हम कीबोर्ड से टाइप करेंगे तो जितनी स्पीड से म्यूपी ले सकते हो उतनी स्पीड से हम टाइप नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है slow peripheral device means printer जब रेडी हो जाता है तो कंप्यूटर की स्क्रीन पर ही एक सिग्नल आता है कि प्रिंट आउट निकल चुके हैं, स्क्रीन पर पता लग जाता है, उसी को बोलते हैं रेडी सिग्नल। जो है प्रिंटर भेजेगा, मतलब स्लो पेरिफेरल डिवाइस माइक्रोप्रोसेसर को रेडी सिग्नल भेजता है। क्लियर है। ये दो पिन हैं यहाँ पर, N M I N I N T R. N M I और आई एन टी आर किससे रिलेटेड हैं, ये नॉन इंटरप्ट से रिलेटेड है। इंटरप्ट से रिलेटेड दो पिन्स होती हैं eight zero eight five microprocessor में। हालांकि 8086 में इंटरप्ट से रिलेटेड सिक्स पिन्स थी, वहाँ पर R S T five point I N T R था पहले, आई एन टी आर तो इसमें भी है। उसके बाद उसमें are I N T R के बाद I N T A interrupt acknowledgement pin होती थी। इसके बाद एक जो है आपका R S T five point five होता था, R S T six point five, R S T seven point five, और जो है इसके बाद ट्रैप हुआ करता था, ट्रैप नॉन मास्केबल इंटरप्ट होता था। तो यहाँ पर इंटरप्ट से रिलेटेड 8086 में दो ही पिन्स होती हैं, क्लियर है। N M I, N M I का मतलब है नॉन मास्केबल इंटरप्ट। जैसे ट्रैप था आपका 8085 में, वो नॉन मास्केबल इंटरप्ट था, तो यहाँ पर क्या है आपका non maskable interrupt, N M I, non maskable interrupt, जिसको मास्क नहीं किया जा सकता, पेंडिंग में नहीं रखा जाता, तुरंत काम उसकी बात को सुनना पड़ेगा। और नॉन मास्केबल इंटरप्ट जो होता है कैसा होता है, ये पॉजिटिव एज ट्रिगर्ड होता है। कैसा होता है, पॉजिटिव, पॉजिटिव एज ट्रिगर्ड होता है, पॉजिटिव एज ट्रिगर्ड होता है, पॉजिटिव एज ट्रिगर्ड होता है। कौन सा, N M I, non maskable interrupt. Clear है, इसको पेंडिंग में नहीं रखा जा सकता है। इसके बाद एक है I N T R, I N T का मतलब है इंटरप्ट, आर का मतलब है रिक्वेस्ट, इंटरप्ट रिक्वेस्ट है। जब माइक्रोप्रोसेसर पर कोई इंटरप्ट आएगा तो सबसे पहले माइक्रोप्रोसेसर इंटरप्ट नहीं भेजेगा, पहले एक रिक्वेस्ट भेजेगा। कौन सी request, I N T, interrupt request भेजेगा, आई एन टी आर। ये आई एन टी का मतलब इंटरप्ट, आर का मतलब रिक्वेस्ट। क्लियर है। इसके बाद आप आते हैं यहाँ पर, यहाँ से फिर आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ की बात नहीं करते हम, यहाँ पर आते हैं सीधी एक पिन यहाँ पर होती है। हमको ये वाला कॉन्सेप्ट आप क्लियर कराना है, वीडियो लंबा हो रहा होगा इसलिए हमें जो है ये इतना कॉन्सेप्ट क्लियर कराना है। एक पिन होती है, इनकी बात बाद में करते हैं। N, M N oblique M X bar एक पिन होती है माइक्रो प्रोसेसर में, M N oblique M X bar pin होती है। एम एन का मतलब है, एम एन का मतलब है मिनिमम, एम एक्स का मतलब है मैक्सिमम। तो ये जो है माइक्रो प्रोसेसर 8086 दो मोड में ऑपरेशन करता है, एक minimum mode में, दूसरा Maximum mode में। तो minimum mode में काम करने का मतलब क्या है, माइक्रो प्रोसेसर सिर्फ अकेले 8086 ऑपरेट हो रहा है, लेकिन Maximum mode में यदि माइक्रो प्रोसेसर लग जाता है तो Maximum mode में माइक्रो प्रोसेसर दूसरे माइक्रो प्रोसेसर के साथ इंटरफेस होकर काम कर सकता है, इसलिए उसको बोलते हैं, इसके ऑपरेटिंग मोड्स दो हो गए। जैसे मोटरसाइकिल में 4 गियर है तो उसके ऑपरेटिंग मोड्स 4 हैं। क्लियर है। यदि जो है, अ, कार में जो है, अ, ऑपरेटिंग मोड से यदि 6 लगे हैं गियर हैं तो 6 हो गए हैं, लेकिन मोटरसाइकिल में सिर्फ फॉरवर्ड गियर होते हैं, और लेकिन एट जीरो कार में जो है आपके क्या होते हैं, दो तरह के गियर का क्लासिफिकेशन हो सकता है, फॉरवर्ड गियर और रिवर्स गियर। तो उसके क्लासिफिकेशन 6 हो गए, एक रिवर्स गियर होता है, 5 फॉरवर्ड गियर हो गए, जिस कार में कम बड़ भी हो सकते हैं कार के अकॉर्डिंग। तो ये जो है माइक्रो प्रोसेसर में ऐसे ही ऑपरेटिंग मोड्स 8086 के होते हैं, दो होते हैं ऑपरेटिंग मोड्स, एक minimum mode एक Maximum mode. जबकि 8086 जो 8085 जो होता था उसमें ऑपरेटिंग मोड्स की बात नहीं आती थी क्योंकि वो सिंगल मोड में ऑपरेट होता था। ये दो मोड में काम करता, minimum mode और Maximum mode. अब minimum mode और Maximum mode में काम कराना तो इसके ऊपर एक पिन होनी चाहिए। तो minimum mode और Maximum mode से कराने के लिए M N oblique M X bar यहाँ पर लिखा है, M N oblique M X bar. M N का मतलब है मिनिमम, एम एक्स का मतलब है Maximum mode. यहाँ पर मैक्सिमम में बार लिखा है। अब इस पिन की वैल्यू 0 भी हो सकती है और 1 भी हो सकती है। यदि इसकी वैल्यू 1 है, इसकी वैल्यू 1 है तो क्या होगा, अब 1 हो गया, वन, वन आया तो एम एन इक्वल टू 1 हो गया, एम एक्स की वैल्यू तो 1 का बार हुआ तो 0 हो जाएगा, इसलिए minimum mode में तो 8086 operates operates in minimum mode. यदि इसकी value M N oblique M X bar की पिन की वैल्यू कैसी है, वन है, तो किस मोड में काम करेगा ये, आपका minimum mode में काम करेगा। यदि M N oblique M X bar की वैल्यू यदि ये जीरो हो जाती है तो जीरो का बार होगा एम एन, यहाँ पर बार लगेगा, इस पर, इस पर हम बार चढ़ा देते हैं, यहाँ पर M N oblique M X bar, यहाँ पर यदि इसकी वैल्यू जीरो हो गई है तो जीरो का बार हो गया तो ये वन हो जाएगा, तो मिनिमम का बार हो गया तो ये Maximum mode में, तो microprocessor 8086 में यूपी operates in Maximum mode, तो माइक्रो प्रोसेसर किस मोड में काम करेगा, Maximum mode में काम करेगा। तो हमने इस पिन पर यहाँ पर देखिए M N oblique M X bar बना दिया, वन लिख दिया, वन का मतलब minimum mode में, और यहाँ पर इसकी वैल्यू जीरो लिखी है जो यहाँ लिखा है, तो ये minimum mode में। मीन्स यहाँ पर बहुत कॉन्सेप्चुअल बात है, इन इससे रिलेटेड इस पिन से लेके माइक्रोप्रोसेसर ये डिसीजन, माइक्रो प्रोसेसर ये कंफर्म होता है कि minimum mode में काम करेगा या Maximum mode में। यदि इसकी वैल्यू वन है, वन है तो minimum mode में काम करेगा। Minimum mode में कौन सी पिन्स काम करती है, यहाँ पर आठ पिन लगी हुई हैं, ये पिनें काम करती हैं। यदि M N oblique M X bar की वैल्यू जीरो है तो Maximum mode में काम करेगा, तो ये आठ पिनें काम करती हैं। ये ध्यान रखना, कंपटीशन में यही क्वेश्चन या एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि draw the pin diagram of 8086 microprocessor and explain the minimum mode related pins या फिर Maximum mode related pins. Clear है? सभी पिनें कायदे से किसी भी क्वेश्चन में टेन मार्क्स का क्वेश्चन भी हो तब भी नहीं पूछना चाहिए, क्योंकि बहुत बड़ा क्वेश्चन हो जाता है, बच्चा किसी भी चीज़ को स्पष्ट नहीं लिख पाता है। इसलिए आपको क्वेश्चन सही सेट होता है, पेपर यदि बनाते हैं तो draw the pin diagram of 8086, तो आपको ये बना देना है। एंड वो पूछना चाहिए उसको क्या, explain the minimum mode related pins of 8086 या Maximum mode related pins. तो हम यहाँ पर, यहाँ पर हेडिंग पड़ी है एक कौन सी, minimum mode related pins, ये वाली हेडिंग है आपकी कौन सी, minimum mode related pins of 8086 microprocessor. तो 8086 microprocessor minimum mode related pins ए हैं। यहाँ पर ऑब्लिक करके लिखा है, ऑब्लिक का चिन्ह लगा है, ये वाली लाइन हमने खींच दी है कि टेबल टाइप की बन गई है यहाँ पर। तो ये जो है minimum mode related pins कौन सी होती हैं, ये सभी पिनें minimum mode related pins होती हैं। कितनी होती हैं, एट पिन्स होती हैं। तो हमने यहाँ पर लिख दिया है एट pins which is multiplex. और ये पिनें कैसी होती हैं, मल्टीप्लेक्स पिन्स होती हैं। मल्टीप्लेक्स का मतलब मल्टीप्लेक्सर डी मल्टीप्लेक्सर जानते हो, तो मल्टीप्लेक्सर क्या होता है, मल्टीप्लेक्सर मीन्स होता है मैनी टू वन, बहुत सारे दो इनपुट आ रहे हैं, दो में से एक काम करेगा। मैनी टू वन मतलब दो में से एक ही सिलेक्ट होगा, उसमें सिलेक्शन लाइंस होती हैं। मैनी टू वन का मतलब है यहाँ पर दो पिन लगी हैं, होल्ड ऑब्लिक आर क्यू जीरो और जी टी जीरो।
जी टी जीरो। इसकी बाद में बात करते हैं आर क्यू जी टी क्या होता है। अभी होल्ड पिन का काम करना है। ये मल्टीप्लेक्स पिन है, ए वाली पिन और ए वाली पिन, होल्ड या R Q pin. H L D A और आर क्यू वन मल्टीप्लेक्स है, ऑब्लिक करके ये लिखा है ब्लू पे से। राइट बार और लॉक पिन होती है, लॉक पिन इनकी बाद में बात करते हैं, नाम सुनना है सिर्फ अभी। तो राइट बार oblique lock bar, I M oblique I O bar, clear है। एम ऑफ, इसको अभी समझाते हैं हम सभी को। M oblique I O bar, M का मतलब मेमोरी, आई ओ का मतलब इनपुट आउटपुट। 8085 में सिक्स में, 8085 में जब आप पढ़ते थे आई ओ ऑब्लिक एम बार पढ़ते थे, आई ओ ऑब्लिक एम बार, लेकिन 8086 में एम ऑब्लिक आई ओ बार बनाया गया है ताकि कंफ्यूजन ना हो दोनों में, इसलिए डिफर करने के लिए इसमें उल्टा कर दिया गया है। तो वो जो जीरो पर काम होता था वन पर काम होने लगेगा, क्लियर है। तो इस पिन की वैल्यू जीरो वन जो भी एस है टू बार, इसके बाद है D T oblique R bar, इसकी बात बाद में हम करते हैं क्या होता है D T oblique R bar, oblique oblique करके यहाँ पर लिखा ऑब्लिक करके S one bar, S one पर बार, एस टू पर बार, यहाँ पर जो है D E N data enable और डी ये जो है D T oblique R bar है डेटा ट्रांसमिट ऑफ रिसीव, इसका फुल फॉर्म बता रहे हैं अभी सिर्फ अब समझा रहे हैं थोड़ी देर में। डी ई एन डेटा, डी का मतलब है डेटा, ई एन का मतलब enable, data enable S naught bar. इसके बाद ए एल ई तो जानते ही हैं, एड्रेस लैच इनेबल होता है, 8085 में भी ए एल ई होती थी, एड्रेस को लैच के थ्रू इनेबल कराता है, क्यू एस नॉट. और यहाँ पर है I N T A bar, I N T A bar का मतलब जो इंटरप्ट रिक्वेस्ट आई थी, जब इंटरप्ट रिक्वेस्ट आई थी तो इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट करना होता है, क्लियर है। इसकी बात अभी थोड़ी देर में बताते हैं, इस पर आना पड़ेगा तब यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। तो हम इन आठ पिनों की बात करेंगे आप इस वीडियो में। यहाँ पर minimum mode related pins of 8086 microprocessor, ये कितनी पिन्स होती हैं, एट पिन्स होती हैं। तो यहाँ पर हमने ए बी सी डी करके आठों पिनों के नाम लिखे हैं और सभी को समझाया कौन क्या, बहुत ही आसान है। इसमें से 50% तो आप जानते ही हैं जो 8085 में पढ़े थे। यदि 8086 पढ़ रहे हैं तो हम ये उम्मीद रखे हैं कि आप 8085 का पिन डायग्राम का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा आपका। तो होल्ड पिन, होल्ड पिन और होल्ड एच एल डी ए, दो पिन आप 8085 में भी पढ़े थे। ये किससे रिलेटेड पिन हैं, होल्ड पिन और H L D A, D M A, D M A related pin से। डी एम ए का मतलब क्या होता है, direct memory access. Direct memory access क्या होता है, बेसिकली माइक्रोप्रोसेसर में प्रॉब्लम क्या है कि इनपुट से कोई भी डेटा आता है, यदि मेमोरी में डायरेक्ट स्टोर करना है तो स्टोर करने की व्यवस्था ऐसी नहीं है कि डायरेक्ट आ जाए, पहले वो म्यूपी में जाएगा और म्यूपी के एक्यूमुलेटर में जाएगा, पर एक्यूमुलेटर से निकल के मेमोरी में स्टोर होगा, जो कि बहुत टाइम टेकिंग हो गया है। और यदि मेमोरी में रखा है डेटा आउटपुट पर भेजना चाहते हैं तो सिस्टम क्या है, मेमोरी से मेमोरी में रखा डेटा पहले माइक्रोप्रोसेसर में जाएगा, अक्यूमुलेटर में, और अक्यूमुलेटर से निकल के फिर आउटपुट पोर्ट पर जाएगा। इसलिए इसमें बहुत स्पीड कम हो जाती है सिस्टम की, डेटा ट्रांसफ़र स्पीड कम हो जाती है। इसलिए यहाँ पर क्या किया गया है, यहाँ पर एक चिप होती है eight two three seven D M A controller, यदि उसका यूज कर लें हम तो डायरेक्ट मेमोरी एसेस कर सकते हैं। मीन्स इनपुट से कोई भी डेटा आएगा without using microprocessor direct memory में चला जाएगा। क्लियर है। और मेमोरी में कोई डेटा है आउटपुट पोर्ट पर भेजना तो विदाउट यूजिंग माइक्रो प्रोसेसर आप स्विच डायरेक्ट जो है आउटपुट पोर्ट पर भेज सकते हैं। लेकिन किसकी मदद से, आप जो है एट टू थ्री सेवन एक पिन एक चिप होती है तो उसकी सहायता से हम डायरेक्ट मेमोरी एसेस कर सकते हैं। उसमें होती है तो चार पिनें बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लेकिन यहाँ पर दो बात, दो पिनें जो है माइक्रो प्रोसेसर से कनेक्ट होती हैं, होल्ड और होल्ड एक्नॉलेजमेंट। तो होल्ड की बात क्या है, होल्ड क्या करता है, यदि hold pin slow peripheral device ने इनपुट आउटपुट डिवाइस ने यदि आपका होल्ड कर लिया है अगर होल्ड, तो होल्ड सिग्नल कौन भेजेगा, सबसे पहले सबसे पहले होल्ड सिग्नल कौन भेजता है, एट टू थ्री सेवन भेजता है। क्या, होल्ड पिन इक्वल टू वन। यदि होल्ड इक्वल टू वन भेज देता है तो इसका मतलब क्या होता है, माइक्रो प्रोसेसर 8086 क्या करेगा, यदि होल्ड पिन पर, यदि होल्ड पिन पर आपका अंदर आ रही है, ध्यान रखिए क्योंकि स्लो पेरिफेरल डिवाइस भेज रही है, इनपुट आउटपुट डिवाइस भेज रही है होल्ड, कि आप अपने काम को होल्ड कर लीजिए। होल्ड करने का मतलब आप काम को रोक दीजिए, अपने काम को होल्ड कर लिया, माइक्रोप्रोसेसर जो भी ऑपरेशन उस टाइम कर रहा होगा उसने काम को, अपने काम को होल्ड कर लेगा, मतलब रोक देगा, यथा स्थिति बना के वहीं पर काम रोक देगा। तो माइक्रोप्रोसेसर डायरेक्ट नहीं काम भेजता, पहले होल्ड करने के लिए एक रिक्वेस्ट भेजी होल्ड, कि आप होल्ड कर लो। तो माइक्रोप्रोसेसर 808 इससे 8086 माइक्रोप्रोसेसर से होल्ड पिन जाती है, क्लियर है। और ये पिन क्या होती है, when hold pin equal to one then 8086 release the system bus to the DMA operation। मतलब माइक्रोप्रोसेसर अपने काम को होल्ड कर लेता है और माइक्रोप्रोसेसर अपने काम को जब होल्ड कर लेगा तो उसकी सिस्टम बस खाली हो जाएगी, कोई काम नहीं हो रहा होगा। सिस्टम बस का मतलब क्या, एड्रेस बस, डेटा बस और कंट्रोल बस, ये खाली हो जाएंगे, कोई काम ही नहीं हो रहा तो ये फ्री होंगी। जब ये फ्री होंगे तो माइक्रोप्रोसेसर 8086 अपना कंट्रोल इनसे हटा लेगा और अपने कंट्रोल को रिलीज कर देगा और किसको दे देगा, ये डीएमए को तुरंत पकड़ा देगा। इसका मतलब है कि डीएमए को तुरंत उसने रिलीज कर दिया है क्या, सिस्टम बस को, एड्रेस बस, डेटा बस और कंट्रोल बस, क्योंकि ये, ये सभी बसेस सिस्टम बस जो होता है माइक्रोप्रोसेसर के अंडर में होता है, उसी के पास होता है। तो जैसे ही होल्ड सिग्नल मिलता है तो माइक्रोप्रोसेसर अपने काम को होल्ड कर लेता है और सिस्टम बस को रिलीज कर देता है। किसके लिए, डायरेक्ट मेमोरी एसेस के लिए।
लेकिन जब वो होल्ड कर लेगा माइक्रोप्रोसेसर, तब microprocessor H L D A signal भेजेगा। एच एल डी ए का मतलब है एच एल डी लिखा है जो यहाँ पर होल्ड के लिए है, एच एल डी होल्ड के लिए, ए का मतलब एक्नॉलेजमेंट। तो यहाँ पर हमने लिखा होल्ड, एच एल डी होल्ड बता रहा है यहाँ पर, और ए बता रहा है जो यहाँ पर एच एल डी कर लो, इसको अगर अलग से अंडरलाइन करते हैं, ये ए सी के का मतलब एक्नॉलेजमेंट, फुल फॉर्म नहीं लिखा हमने, ए सी के का मतलब होल्ड एक्नॉलेजमेंट, मतलब जिस डिवाइस ने होल्ड करने के लिए भेजा था, जब माइक्रोप्रोसेसर होल्ड कर लेगा अपने ऑपरेशन को, तो माइक्रोप्रोसेसर 8086 उसी डिवाइस को होल्ड एक्नॉलेजमेंट सिग्नल एक भेजेगा बाहर की तरफ, ये बाहर की तरफ एक सिग्नल भेजेगा, होल्ड एक्नॉलेजमेंट सिग्नल। क्लियर है? ये किस मोड की बात हो रही है? ये हो रही है बात आपके minimum mode की। और मल्टीप्लेक्स में ये पिन है ही है, जब Maximum mode में आएगा तो ये पिन कोई काम नहीं करेंगे, फिर ये पिन काम करेंगे, या तो ये आठ पिन काम करेंगे या फिर ये आठ पिन काम करेंगे। तो अभी तो हम जो है जब ये वन है minimum mode में है तभी आठों पिन काम करेंगे, उसकी बात को समझना है। इसके बाद क्या होगा, होल्ड एक्नॉलेजमेंट का मतलब क्या है, व्हेन 8086 रिलीज, इसने कहा था यहाँ पर डीएमए ऑपरेशन के लिए क्या कर देगा, सिस्टम बस को रिलीज कर देगा, सिस्टम बस को रिलीज कर देगा। When 8086 release the system bus, then 8086 sends HLDA signal. किसको भेजता है HLDA signal? To that device. That device का मतलब कौन सी डिवाइस? ये होल्ड सिग्नल किसने भेजा था? 8237 डीएमए कंट्रोल। तो हमने यहाँ पर लिख दिया है 8237 डीएमए कंट्रोलर एक चिप होती है, उसी ने होल्ड रिक्वेस्ट भेजी थी। तो माइक्रोप्रोसेसर अपने काम को होल्ड कर लेगा तो उसी डिवाइस को एक एचएलडीए सिग्नल वापस भेजता है। जैसे ही 8237 को होल्ड एक्नॉलेजमेंट सिग्नल मिलेगा, तब वो जो है इनपुट आउटपुट डिवाइस से कहेंगे अब आप अपना डेटा डायरेक्ट मेमोरी से एसेस करा सकते हैं, डायरेक्ट मेमोरी से विदाउट यूजिंग माइक्रोप्रोसेसर। इससे डेटा ट्रांसफर की स्पीड बढ़ जाती है, इसी को बोलते हैं हम डायरेक्ट मेमोरी एसेस। तो यहाँ पर जो दो होल्ड और होल्ड एक्नॉलेजमेंट जो पिन थी, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। होल्ड अंदर आनी चाहिए क्योंकि वो जो है slow peripheral device input output device एक रिक्वेस्ट भेजती है होल्ड सिग्नल। तो ये 237 जब उसको भेजता है तो ये 237 एक रिक्वेस्ट भेजता है माइक्रोप्रोसेसर को होल्ड, तो माइक्रोप्रोसेसर के ऊपर 8086 के ऊपर होल्ड पिन आई, तो माइक्रोप्रोसेसर होल्ड कर लेगा तो एच एल डी ए सिग्नल जब होल्ड कर लेगा तो एच एल डी ए सिग्नल वो वापस करेगा। मीन्स ये दो पिनें डीएमए से रिलेटेड थी। क्लियर है। इसके बाद यहाँ पर तीसरा एक यहाँ पर पिन है कौन सी, W, W R bar. W R bar का मतलब रीड बार राइट बार पड़े होंगे। यहाँ पर एक रीड बार है, इसकी बात नहीं की हमने, रीड बार राइट बार तो जानते ही हैं कि रीड करेगा या राइट करेगा। जब डब्ल्यू आर बार भेजेंगे, यदि रीड बार करेंगे तो रीड कहाँ से करेगा माइक्रोप्रोसेसर? ध्यान रखिए माइक्रोप्रोसेसर में चार ब्लॉक होते हैं, कौन कौन से, इनपुट होता है, आउटपुट होता है, और इसके बाद मेमोरी होती है और एक माइक्रोप्रोसेसर होता है। क्लियर है। तो चार ब्लॉक में से इनपुट से डेटा आना हो और मेमोरी से आना है, तो मेमोरी से डेटा जब लेते हैं तो उसको रीड करना पड़ता है, या इनपुट पोर्ट से डेटा लेते हैं तो उसको रीड करना पड़ता है। तो रीड बार जब करेंगे, रीड बार इक्वल टू जीरो होगा अगर, तो दो जगह से डेटा आ सकता है, या तो मेमोरी से आ सकता है, मेमोरी से रीड कर सकते हैं या इनपुट पोर्ट से। जब राइट बार जीरो, यहाँ पर तो इसकी बात है ना अभी, तो जब डब्ल्यू आर बार जीरो होगा, यहाँ पर लिखा होगा, जब डब्ल्यू आर बार जीरो होगा तब माइक्रोप्रोसेसर क्या करेगा, राइट ऑपरेशन करेगा। कहाँ पर राइट कर सकता है, दो जगह राइट कर सकते हैं, या तो मेमोरी में स्टोर, मेमोरी जब स्टोर करेगा, डेटा को रखेगा, तब राइट ऑपरेशन होगा, लेकिन राइट बार इक्वल टू जीरो होना जरूरी है, तो मेमोरी में डेटा स्टोर हो जाएगा, राइट ऑपरेशन। या आउटपुट पोर्ट पर डेटा भेजना है, मतलब आउटपुट पर भेजना, प्रिंट आउट निकालना, तो पेपर पर टाइप करना पड़ेगा, लिखना पड़ेगा, तो आउटपुट पोर्ट पर भी राइट ऑपरेशन होता है। इनपुट पोर्ट पर रीड होता है, आउटपुट पोर्ट पर राइट होता है, मेमोरी में रीड एंड राइट दोनों ऑपरेशन होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया है राइट बार पिन का perform the write operation on the memory और आउटपुट पोर्ट्स, इसलिए यहाँ पर क्या लिखा हमने, मेमोरी और आउटपुट पोर्ट्स, क्लियर है। यदि रीड बार होता तो लिखते मेमोरी और इनपुट पोर्ट्स। तो इसमें हालांकि अभी ये समझा नहीं रहे, इतनी पिने अभी हम छोड़े हुए हैं। इसके बाद क्या है, D T of, sorry I O M oblique I O bar, M oblique I O bar pin 8085 में आई ओ ऑब्लिक एम बार था, यहाँ पर एम ऑब्लिक आई ओ बार है, क्योंकि ये डिफर करना था इसलिए ऐसा किया है। इस पिन की वैल्यू इस पिन पर, यहाँ पर देखिए ये वाली पिन आ रही है, ये बाहर जा रही है, यूपी से जा रही है। एम ऑब्लिक आई ओ बार एक वायर है, इस वायर पर लो सिग्नल जा सकता है या हाई सिग्नल। यदि इस वायर पर लो सिग्नल जा रहा है तो लो हो रहा है, इसके ऊपर तो बार लगा है, तो ठीक है ना, जीरो का बार होगा तो वन हो जाएगा। मेमोरी के लिए तो जीरो होगा, मेमोरी रिलेटेड ऑपरेशन नहीं, एम का मतलब मेमोरी है, आई और ओ का मतलब है इनपुट आउटपुट। तो जब जीरो है तो मेमोरी रिलेटेड ऑपरेशन तो नहीं होगा, इनपुट आउटपुट रिलेटेड ऑपरेशन होगा, क्लियर है। जब इसकी वैल्यू जीरो की then I O related operation performs by 8086 microprocessor. जब इसकी वैल्यू जीरो होगी तो I O input output related operation होगा। और यदि एम ऑब्लिक आई ओ बार की वैल्यू वन हो जाती है then memory related operation will be performed by 8086 microprocessor. इतना सा काम है इसका। तो ये पिन 8085 में थी, 8085, 8085, 8085 में उल्टा हो गया है एम ऑब्लिक आई ओ बार का, और कॉन्सेप्ट वही है, तो ये भी आसान थी आपकी, क्लियर है। इसके बाद यहाँ पर आती है नई पिन है जो आपके 8085 में नहीं थी, ये है D T oblique R bar. D T का मतलब होता है डेटा ट्रांसमिट और आर का मतलब होता है रिसीव। माइक्रोप्रोसेसर डेटा को ट्रांसमिट भी कर सकता है, रिसीव भी कर सकता है, इसलिए इस पिन के लिए एक पिन बनाई गई है डी टी ऑब्लिक आर बार और D T oblique R bar. D T oblique R bar एक वायर है, उस पर या तो लो सिग्नल होगा या हाई होगा। जब उस पर जीरो होगा तो जीरो से आप समझ लीजिए जीरो होगा तो डी टी का काम डेटा ट्रांसमिट तो नहीं होगा। जब जीरो होगा तो रिसीव होगा, जीरो का बार होगा वन हो जाएगा तो रिसीव होगा, डेटा माइक्रोप्रोसेसर ले सकता है।
डेटा माइक्रोप्रोसेसर ले सकता है। अब वो चाहे जहाँ से आए, चाहे कहाँ कहाँ से आए, सिर्फ दो जगह से आ सकता है, या तो इनपुट पोर्ट से आ सकता है या मेमोरी से। तो यदि ए पिन जो है आपकी जीरो है तो डेटा को क्या कर सकता है माइक्रोप्रोसेसर, रिसीव कर सकता है, रिसीव कर सकता है। यदि जीरो है तो देन यही लिखा रिसीव्स फ्रॉम मेमोरी और इनपुट पोर्ट। डेटा जो आना है या तो मेमोरी से आएगा या इनपुट पोर्ट से। यदि इसकी वैल्यू वन हो गई, वन, वन का बार हुआ तो जीरो के रीड ऑपरेशन तो नहीं, रिसीव तो नहीं हो सकता है, डेटा ट्रांसमिट हो सकता है। अब डेटा ट्रांसमिट माइक्रोप्रोसेसर करेगा तो कहाँ करेगा, या तो मेमोरी में स्टोर करेगा या आउटपुट पोर्ट पर। तो यहाँ पर वही लिखा होगा, then eight zero eight six sends, sends transmit data, sends या transmit data, data to memory, memory पर जाएगा या आउटपुट पोर्ट पर। यहाँ पर इनपुट पोर्ट था, यहाँ पर आउटपुट पोर्ट। इसके बाद एक पिन है यहाँ पर D E N. D E N का मतलब क्या है, डेटा इनेबल। डी ई एन का मतलब है data enable, data enable full form. D A जो है आपका डी अलग रखी हो, ई एन ऐसे पढ़ गया। डी का मतलब है डेटा, ई एन का मतलब इनेबल पहले से जानते हैं, तो यहाँ पर फुल फॉर्म हमने हालांकि लिख दिया है डेटा इनेबल। इस पिन की वैल्यू, इस पर बार लगा होता है, ध्यान रखिएगा, इस पर बार लगा होता है। जब बार लगा है तो एक्टिव लो हो गई है। जब इसकी वैल्यू जीरो होगी, जीरो होगी तो डेटा क्या हो जाएगा, इनेबल हो जाएगा। जीरो का बार होगा ना तो डेटा इनेबल हो जाएगा, data enable. Then eight zero eight six sends है और रिसीव्स डेटा, सेंड्स और एंड रिसीव्स डेटा। अगर डेटा इनेबल हो गया तभी डेटा का लेना देना एसेस हो सकता है, तब मा-, तभी माइक्रोप्रोसेसर डी ई एन की वैल्यू अगर जीरो होगी तभी डेटा लेना देना एसेस हो सकता है, मतलब माइक्रोप्रोसेसर से। तो इसकी वैल्यू जीरो होगी, then eight zero eight six sends and receives data everywhere, कहीं से भी, कहीं पर भी सेंड्स कर सकता है और कहीं से भी रिसीव कर सकता है। अब सेंड्स कहाँ से कहाँ, कहाँ करना है वो दो ही चीज़ें हैं। सेंड करना है तो या तो मेमोरी में स्टोर करेगा या आउटपुट पोर्ट पर भेजेगा। रिसीव करना है अगर तो या तो मेमोरी से रिसीव करेगा या इनपुट पोर्ट से। क्लियर है? तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। इसके बाद आती है ए, A L E. A L E आपकी पड़ी हुई है, address latch enable, address latch enable, यहाँ फुल फॉर्म लिखा है, एड्रेस को लैच के थ्रू इनेबल कराता है। ए एल ई पिन की वैल्यू एट जीरो एट फाइव में भी पड़ी थी। जब ए एल ई की वैल्यू वन होती है, जब ए एल ई की वैल्यू वन होती है तो एड्रेस को लैच के थ्रू इनेबल कराया जाता है। लैच का मतलब डी लैच या डी फ्लिप फ्लॉप। जब ए एल ई की वैल्यू वन आएगी तो यहाँ पर बेसिकली क्या था कि सही कहें तो आपको ए डी जीरो टू यहाँ पर जैसे पिने लगी A D zero two A D fifteen, इसको डी मल्टीप्लेक्सिंग कराने, मल्टीप्लेक्सिंग की थी तब ए जीरो से फिफ्टीन है यहाँ पर और D zero to D fifteen है यहाँ पर। और एड्रेस तो म्यूपी से जाना ही जाना है हमेशा, एड्रेस तो म्यूपी से जाना ही जाना है हमेशा, इसलिए पिन नहीं बताई थी हमने पहले। एड्रेस तो सिर्फ जाना ही जाना है, लेकिन डेटा क्या होना है, माइक्रो प्रोसेसर पर आना भी है डेटा, इसलिए बाई डायरेक्शनल है, और माइक्रो प्रोसेसर से जाना भी है, डेटा आना भी, आ भी सकता है जा भी सकता है, दोनों हो सकते हैं, इसलिए बाई डायरेक्शनल बस बनी है।
लेकिन यदि डेटा के रिस्पेक्ट में बाई डायरेक्शनल है और एड्रेस तो माइक्रोप्रोसेसर ऑलवेज भेजता है, एड्रेस किसको भेजना है, एड्रेस या तो मेमोरी को भेजना है या इनपुट पोर्ट और आउटपुट पोर्ट। अब मेमोरी का एड्रेस तो 8086 में 20 बिट का, तो 20 बिट का एड्रेस जाना है, तो ए जीरो टू ए फिफ्टीन मानू तो सोलह हुई, सिक्सटीन हुई, अभी चार और चाहिए, चार चाहिए तो कौन से ए जीरो टू ए फिफ्टीन हो गया, A sixteen to A nineteen, A sixteen, A seventeen, A eighteen और ए नाइनटीन, तो A zero to A nineteen twenty pins हो गई हैं। तो ए वाली पिंस कैसी बनी है, यूनिडायरेक्शनल, क्योंकि यहाँ से सिर्फ एड्रेस जाना ही जाना है, एड्रेस क्लियर है। तो ए जीरो टू ए सेवन और ए सिक्सटीन टू ए नाइनटीन यदि दोनों काम कर जाएंगे तो ट्वेंटी बिट का एड्रेस मेमोरी को पहुंच जाएगा, क्लियर है। अब अच्छा, इनपुट पोर्ट आउटपुट पोर्ट को कितने बिट का भेजता है 8086? मैं माइक्रोप्रोसेसर 8086 में इनपुट पोर्ट और आउटपुट पोर्ट का एड्रेस 16 बिट का होता है। इनपुट पोर्ट का एड्रेस 16 बिट का और आउटपुट पोर्ट का भी एड्रेस 16 बिट का होता है। हालांकि 8085 में 8 बिट का ही इनपुट पोर्ट और आउटपुट पोर्ट का एड्रेस था, इसलिए 256 इनपुट आउटपुट पोर्ट होते थे 8085 में। लेकिन यहाँ पर कितने हैं, यहाँ पर 65,536 हो सकते हैं इनपुट आउटपुट पोर्ट के एड्रेस, क्लियर है, क्योंकि 16 एड्रेस टू बाई सिक्सटीन पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस आता है। जितनी 8086 की मेमोरी लोकेशन थी उतने ही तो इसमें इनपुट आउटपुट पोर्ट्स हो सकते हैं, क्लियर है। तो यूनी डायरेक्शन क्यों बना, वो सॉरी बाई डायरेक्शन क्यों बना, एड्रेस तो सिर्फ आना ही आना है, डेटा आना और जाना, इसलिए बाई डायरेक्शन। यहाँ से एड्रेस सिर्फ जाना ही जाना, इसलिए यूनी डायरेक्शनल बना। इसके नीचे S three oblique S six और लिखा है, S three oblique S six, यहाँ पर एस थ्री है, एस फोर है, एस फाइव है और एस सिक्स है। S three, S four, S five और एस सिक्स, चार, चार लाइनें हैं ना यहाँ पर, ए सिक्सटीन टू ए नाइनटीन। तो यहाँ पर चार एस, एस का मतलब है स्टेटस सिग्नल्स। देखिए 8085 माइक्रोप्रोसेसर में सिर्फ दो स्टेटस सिग्नल्स थे, एस जीरो और एस वन, लेकिन 8086 माइक्रोप्रोसेसर में जो है 8 स्टेटस सिग्नल्स होते हैं, 8 स्टेटस सिग्नल्स। 8 में से कौन से होते हैं, यहाँ पर एस थ्री से एस सिक्स तक तो 4 खत्म हो गए, अभी 4 और बचे हैं, 4 स्टेटस सिग्नल्स बचे हैं, 4 खत्म हो गए, तो 4 तो यहाँ पर हैं, 4 और बचे हैं, वो कहाँ देखिए एस नॉट बार लगा है, लेकिन यहाँ पर तीनों में S naught, S one and S two, तीन ए हो गए हैं, 4 यहाँ पर हैं, 3 यहाँ पर, 7 हो गए हैं, एक और बचा है, तो S zero, S one, S two, S three, S four, S five, S six हो गए, एस सेवन बचा है। एस सेवन कहाँ, बी एच ई बार में है। एस सेवन कहाँ, बी एच ई बार में। बस हाई इनेबल, बस हाई इनेबल मल्टीप्लेक्स पिन है, या तो बस हाई इनेबल के लिए काम में करेगी ये पिन, या एस सेवन का काम करेगी। तो हालांकि एस सेवन जो होता है it can not use by 8086, ये एक्स्ट्रा है। 8086 माइक्रोप्रोसेसर में एस सेवन कभी नहीं यूज होती, नॉट कनेक्ट होती, इसका यूज कभी नहीं होता है। ये एक्सटर्नली बनाया गया था, क्योंकि या तो 8 बिट का बनता है या 16 बिट का, 7 बिट का अच्छा नहीं लगता, इसलिए 8 बिट का एक एक्सटर्नल बना के रखी थी व्यवस्था करके, उसका यूज आज भी नहीं होता है, इसलिए इसमें यही लिखना है कैन नॉट यूज्ड।
ठीक है ना। अब इसके बाद आता है बी एच ई बार का मतलब bus high enable. Bus high enable का मतलब क्या है? देखिए माइक्रोप्रोसेसर की मेमोरी, माइक्रोप्रोसेसर 16 बिट का माइक्रोप्रोसेसर है 8086। अब मेमोरी में जो डेटा रखा है, मेमोरी को दो बैंक में बांटा था, लोअर बैंक, हायर बैंक या इवन बैंक और बैंक। तो जब हमें हायर बैंक से डेटा उठा बस हाई इनेबल, तो बी एच ई बार की वैल्यू जीरो करेंगे, तो हायर बैंक मतलब odd bank, odd bank on होती है बी एच ई बार से, तो बस हाई इनेबल होता है। इसका कहेंगे तो हम डिटेल बता देंगे। अभी इस पर आ जाए, हमारा ये खत्म हो जाए A L E, address latch enable. जब ए एल ई की वैल्यू वन होगी तो ये जो A D zero to A D seven multiplex pins थी, इनको डीमल्टीप्लेक्स कराने के काम में आता है ए एल ई पिन। यदि A L E pin equal to one हो जाए तो माइक्रो प्रोसेसर से निश्चित तौर पर इसकी वैल्यू जीरो हो सकती है, वन, दो चीजें हो सकती हैं। यदि इसकी वैल्यू वन है तो फिर एड्रेस फ्लो होगा इस लाइन से, A zero to A fifteen काम करेगा। और यदि ए एल ई की वैल्यू जीरो हो गई तो फिर डेटा फ्लो होगा, D zero to D seven काम कर, sorry D zero to D fifteen काम करेगा। और ए एल ई की वैल्यू वन है तो A zero to A fifteen काम करेगा। सिक्सटीन बिट का यहाँ से जाएगा तो वही लिखा होगा when A L E equal to one है then address can flow through A zero to A seven. तो डीमल्टीप्लेक्सिंग हो रही है यहाँ पर ए एल ई से, वन है तो address flow A zero to A seven काम करेगा। और यदि इसकी वैल्यू जीरो हो गई है यहाँ पर तो जो है एड्रेस क्या करेगा, कौन सा फ्लो होगा, तब यहाँ पर डेटा फ्लो होगा D zero to D fifteen. यहाँ तो A D zero to A fifteen है, तो एक टाइम में एड्रेस लाइंस काम करेंगे या data lines A L E depend करता है, एड्रेस को लैच के थ्रू इनेबल कराते हैं। यदि 8085 में मैं need of multiplex, how demultiplex A D zero to A D seven, वहाँ पर एक आई सी लगाई थी seven four L S three seven three, तीन सौ तिहत्तर नंबर की आई सी। तो उसमें क्या था आपका, उस आईसी में क्या था कि एक डी फ्लिप फ्लॉप लगाया था, एक नहीं लगाए थे, लगे तो आठ थे, ठीक है ना, लेकिन आईसी में जब बनाते हैं आप तो एक ही लगा था डी फ्लिप फ्लॉप। तो जो इनपुट से आता था A D zero to A D seven या जो भी A D zero to A fifteen, तो वहाँ पर क्या लगा था, वहाँ पर जो है यदि ए एल ई की वैल्यू वन आ रही है तो ए, ए जो है जो डी लैच लगा था या डी फ्लिप फ्लॉप लगा था वो ऑन हो गया था, इनेबल हो गया था, इसलिए इस पिन का नाम है इनेबल। इनेबल पिन किसको इनेबल करा रही, एड्रेस को, लेकिन किसके थ्रू करा रही, ए लैच के थ्रू, लैच के थ्रू। लैच क्या होता है, फ्लिप फ्लॉप ही होता है, लेकिन लैच और फ्लिप फ्लॉप में अंतर क्या होता है, फ्लिप फ्लॉप होता है क्या आपका एज ट्रिगर्ड, लेकिन लैच क्या होता है, लेवल ट्रिगर्ड होता है, यही अंतर है दोनों में। तो लैच के थ्रू इनेबल कराया जाता है। तो इससे जो है A D zero to A D seven multiplexing की गई थी, क्लियर है, उससे आपकी जो है एड्रेस फ्लो होगा या डेटा लाइन, सो डी मल्टीप्लेक्सिंग में काम आती है। इसके बाद आता है I N T A bar. I N T A bar क्या है, किससे रिलेटेड, आई एन टी का मतलब है इंटरप्ट, यहाँ पर आई एन टी का मतलब है इंटरप्ट, ए का मतलब है एक्नॉलेजमेंट। तो यहाँ पर फुल फॉर्म लिखा है इंटरप्ट ए सी के, ए सी के शॉर्ट में लिखा है इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट।
क्लियर है। यदि इस पिन की वैल्यू जीरो हो जाती है, यदि इस पिन की वैल्यू जीरो हो जाती है, क्लियर है, तो sends mu P eight zero eight six to eight two five nine P I C. P I C का मतलब है प्रोग्रामेबल इंटरप्ट कंट्रोलर चिप होती है। देखिए जैसे इनपुट आउटपुट से रिलेटेड ऑपरेशन कराने के लिए आपकी 8237 थी, क्लियर है, ऐसे ही आपको इंटरप्ट से रिलेटेड, इंटरप्ट को कंट्रोल करने के लिए एक चिप बनाई गई है, उस चिप का नाम है कौन सा, 8259। 8259 का फुल फॉर्म क्या है, programmable interrupt controller chip. Program PIC लिखा हमने, programmable interrupt controller chip. Clear है। तो ये क्या होती है, 8259 क्या करती है, 8259 इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट कराती है। यदि इसकी वैल्यू जीरो है, बार लगा है ना, आई एन टी ए पर बार लगा है, 8085 में भी आई एन टी ए पर बार लगा था, इसमें भी बार लगा है, इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट। तो इसकी जीरो है, जीरो का वन होगा तो इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट हो जाएगा। इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट होने का मतलब क्या है, जो इंटरप्ट रिक्वेस्ट भेजी गई थी, देखिए इंटरप्ट से रिलेटेड जब काम होगा तो सबसे पहले जिसको माइक्रोप्रोसेसर तो कोई ऑपरेशन कर रहा है, प्रोग्राम एग्जीक्यूशन कर रहा है, और अगर कोई अर्जेंट काम है इंटरप्ट से रिलेटेड, इंटरप्ट का मतलब डिस्टर्ब कर देना, माइक्रोप्रोसेसर के ऑपरेशन को इंटरनली या एक्सटर्नली अगर डिस्टर्ब कर देते हैं तो उसको बोलते हैं इंटरप्ट कर दिया। तो माइक्रोप्रोसेसर डायरेक्ट इंटरप्ट नहीं करता, पहले एक रिक्वेस्ट भेजता है, I N T R, interrupt request. जब इंटरप्ट रिक्वेस्ट म्यूपी के अंदर आती है 8086 पर, तब माइक्रोप्रोसेसर अपने काम को रोक देता है, जो भी ऑपरेशन कर रहा था। तब जब माइक्रोप्रोसेसर अपने काम को रोक देता है तब, और उसके बाद जब इंटरप्ट से रिलेटेड काम करने के लिए रेडी हो जाता है, तब माइक्रोप्रोसेसर उस डिवाइस को जिसने आई एन टी आर भेजा था उस डिवाइस को फिर क्या भेजता है, इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट सिग्नल भेजता है कि आपने जो रिक्वेस्ट भेजी थी हमने एक्सेप्ट कर ली है, अब आप इंटरप्ट भेजो और अपना काम करा लो, अपने काम को हमने रोक दिया है। जब इंटरप्ट रिक्वेस्ट आती है, इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट कर देता है, तब माइक्रोप्रोसेसर फिर क्या चला जाता है, कहाँ चला जाता है, माइक्रोप्रोसेसर मेन प्रोग्राम को छोड़ के इंटरप्ट सर्विस रूटीन पर चला जाता है, आई एस आर पर। उस यहीं पर हमने लिखा होगा, यहाँ पर लिखा होगा, देखिए ध्यान से समझिएगा इस बात को, sends when I N T A bar zero sends from eight zero eight six mu P to eight two five nine, eight two five nine P I C पर चिप। आफ्टर देन जब ये भेजता है तो आफ्टर देन उसके बाद क्या होता है, eight zero eight six goes into I S R. I S R क्या है, आई का मतलब है इंटरप्ट, एस का मतलब है सर्विस, आर का मतलब रूटीन। इंटरप्ट सर्विस रूटीन हमने यहाँ पर लिख भी दिया है, इंटरप्ट सर्विस रूटीन पर चला जाता है माइक्रोप्रोसेसर 8086। क्लियर है। तो ये हो गया है इंटरप्ट से रिलेटेड पिंस हो गई हैं, इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट सिग्नल्स हो गया है। तो इससे रिलेटेड था इंटरप्ट से रिलेटेड, लेकिन हमने कहा था इंटरप्ट से रिलेटेड दो ही पिनें होती हैं इंटरप्ट की, तो इंटरप्ट तो दो ही होते हैं, लेकिन इंटरप्ट से रिलेटेड पिन तीन है। जैसे 8086 में इंटरप्ट तो पांच ही थे, लेकिन इंटरप्ट से रिलेटेड पिन्स छः थी। इंटरप्ट एक्नॉलेजमेंट जो होता है वो इंटरप्ट नहीं होता, वो एक्नॉलेजमेंट करने वाला सिग्नल होता है। क्लियर है? तो ये बाहर जाना था क्योंकि जिस डिवाइस ने इंटरप्ट भेजा था उसको एक्नॉलेज करना, इसलिए बाहर जाना बहुत ज़रूरी था इसका। तो हमने इसको समझाया है अभी, ये, ये वाली सभी पिन्स समझाई हैं, ये वाली पिन्स भी हो गई है, ये वाली पिन्स भी एक तरह से हो गई है, लेकिन अभी यहाँ पर जो है थोड़ी सा टेस्ट पिन बची है, बी एच ई बार और ए वाली पिन्स बची हैं। ए वाली पिन से अगर जीरो होगा तो कौन सा ऑपरेशन होगा, जीरो का बार होगा तो Maximum mode related pins होगी। तो ये Maximum mode related जैसे हेडिंग पड़ी थी minimum mode related pins of 8086 microprocessor. यदि 8086 microprocessor का पिन डायग्राम बनो तो वो कहता है कि Maximum mode related signals आप समझाइए, एक्सप्लेन करिए, तो आपको ये आठ पिन्स समझानी पड़ेंगी। Maximum mode related बनाना पूरा पड़ेगा, लेकिन समझाने के लिए ये आठ पिन का फंक्शन समझाना पड़ेगा। तो यहाँ पर कुछ पिन्स अभी छूटी हैं, आठ पिन है तो ये छूटी हुई हैं जो समझाना है। और इसके बाद यहाँ पर भी हमने अभी बहुत जोर नहीं डाला, टेस्ट पिन जैसे बी एच ई बार का कॉन्सेप्ट भी हमने बचा लिया है, अभी स्टेटस सिग्नल्स को भी हमने अच्छे से नहीं समझाया है। तो ये वीडियो हो रहा है बड़ा, इसलिए इस पूरे पिन डायग्राम को हम दो सेक्शन में बनाएंगे। ये part 1 हो गया है, इसके बाद जो पिन्स बची हुई हैं ये आठ पिन से बी एच ई बार, इनका डिटेल अभी अच्छा नहीं पढ़ाए हैं हम। ये वाला तो ठीक है, काम चल गया इससे, लेकिन इस पिन्स को और ये आठ पिन्स को इसको लिए हम दूसरा वीडियो बनाएंगे तो वो पार्ट सेकंड में मिलेगा आपको। पार्ट सेकंड में देखेंगे तो आपके पास वीडियो ये वाला सेकंड पार्ट होगा। Okay, thank you, thank you.